मार्च के आखरी सब्ता में ओफलाइन होगी मैट्रिक और इंटर की परिक्षा सिक्षा विभाग ने जे एसी को दिये तैयारी की आदेश जारखन एकेडमी काउंसिल की तरब से राज़ में मैट्रिक और इंटर की परिक्षा का आयोजन मार्च के आखरी सब्ता में ही किया जाएगा इस संबन में सिक्षा विभाग के तरब से J.A.C. को आदेश दे दिया गया है सिक्षा सची ने अपने आदेश में कहाई कि राज जिमें परिक्षा आफ लाइन आयूजित की जाएगी इस बार परिक्षा में दो सत्रों के बीच में चात्रों को एक दिन का समय दिया जाएगा इस बार परिक्षा नए प्रारूप में होगा नए प्रारूप में परिक्षार्थियों को अब पूर्व की भाती असी अंग की परिक्षा के लिए जितना समय दिया जाता था उतना ही समय मिलेगा परिक्षार्थियों को अब तीन घंटे का समय दिया जाएगा OMR शीट और उत्तर पुस्तिका पर होगी परिक्षा अब दिसंबर और मार्च में होने वाली परिक्षा एक साथ दो टर्म में होगी दोनों के लिए एक घंटे 30 मिनट का समय मिलेगा असी अंक में से 40 अंकी परिक्षा प्रथम चरण की परिक्षा के अनुरूप OMR शीट पर ली जाएगी जबकि दूसरे चरण की परिक्षा उत्तर पुस्तिका पर होगी प्रथम चरण की परिक्षा के सभी प्रश्ण बहु विकल्पी होंगे और दूसरे चरण की परिक्षा में लगु और दीरगुत्री समेथ सभी प्रकार के प्रश्ण पूछे जाएंगे। COVID-19 संकरमन के कारण वर्ष 2022 की मैट्रीक और इंटर की परिक्षा दो चरणों में लेनी की बात कही गई थी। लेकिन दिसंबर में प्रथम चरण की परिक्षा नहीं हो सकी। अब दो चरणों में परिक्षा लेने के लिए परियाब समय नहीं होने करण एक ही चरण में परिक्षा ली जाएगी परन्तु परिक्षारतियों को किसी प्रकार की परिशारी ना हो इस कारण पूर्ग में तय प्रश्न पत्र के पैटर्न की अनुरूप ही परिक्षा ली जाए झाल झाल